वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com, बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स मेरा नाम है अंचिका और आप देख रहे हैं जनसत्ता राजस्तान की अजमेर जेल से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है मामला ये है कि यहाँ पर कैदी पैसा देकर सिग्रेट पीने से लेकर वी आइपी रूम में रहने तक जैसे सुईधाओं का लाव ले सकते हैं राजस्तान जेल में ये एक बड़ा रैकेट चल रहा है एंटी करप्शन ब्यूरो ने इस पूरे रैकेट का भंडा फोर्ड किया वो कैसे आईए जानते हैं राजस्तान की अजमेर जेल यहाँ कैदियों को वी आइपी टीट्मेंट मिलने के मामले का खुलासा हुआ तो सिस्टम पर सवाल उठने लगे बताया जा रहा है कि इस जेल में बंद कोई भी कैदी तैस्वीधा शुल्क देकर वी आइपी रूम में रह सकता है इतना ही नहीं वो सिग्रेट भी पी सकता है एंटी करप्शन ब्यूरो ने इस पूरे रैकेट का भंडा फोर्ड किया जांच में सामने आया कि 8 लाख रूपे प्रती महीना देकर कैदी वी आइपी रूम का इस्तिमाल कर सकते थे वहीं 15,000 रूपे प्रती महीने के भुकतान पर सिग्रेट का कोटा मिल जाता था हिंदुस्तान टैम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक ACB के एक वरिष्ट अधिकारी ने नाम चिपाने की शर्त पर ये बताया अजमीर सेंटरल जेल में हर बैरक में एक ऐसा कमरा है जहां कैदीयों को वी आइपी सुईधा मुहीया करवाई जा रही थी जाच के दोरान हमें बैरक नमबर 1 से 15 तक सभी बैरक में एक वी आइपी कमरा उन कैदीयों के लिए बना मिला जो आर्थिक रूप से मजबूत बैक ग्राउंड से तालूक रखते हैं इन कमरों पर चोक से निशान लगे हुए थे इन कमरों में कैदीयों को साफ कमरा, स्पेशल खाना, साफ कपड़े जैसे कई सहूलियत मुहीया करवाई जाती थी जानकारे के मुताबिक इन वी आइपी रूम्स का इस्तिमाल करने के लिए कैदीयों को 8 लाक रुपे प्रती महीने का किराया देना पड़ता था ACB के अधिकारियों के माने तो जेल स्टाफ में मुझूद बिचोलिये कैदीयों के परीजनों से जेल के बाहर पैसे ले लेते थे वहीं कुछ लोग ओनलाइन मोड में भी कैश ट्रांसफर करवाते थे इस पूरे मामले में ACB ने बैंकों से इस रैकेट से जुड़े आरोपियों के बैंक स्टेटमेंट्स देने के लिए कहा है साथ ही 18 बैंक खाते सीज भी कर दिये गए है इस मामले के सामने आने पर हर कोई हैरान है कि आखिर ये हो क्या रहा है गुना करने वाले जब जेल में इतने आराम की जिन्दगी बिताएंगे तो फिर जेल का डर आखिर किसको रह जाएगा ये मामला एक सवाल या निशान है हमारी कानून व्यवस्था पर और हमारे पूरे सिस्टम पर इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह के दूसरे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर ले चनसत्ता को